जो हो गया उसे सोचा नहीं करते, जो मिल गया उसे खोया नहीं करते, सफलता भी उन्हें हासिल होती है जो वक्त और हालात पर रोया नहीं करते। मेहनत का कोई तोड़ नहीं है दोस्तों। तभी किसी ने क्या खूब कहा है कि आपकी हर बोली पर ताली होगी, आप मेहनत करके तो देखो। इसी कड़ी में दोस्तों मैं हूं रणवीर जाखड़, टीम कमस्सी, CLC Sikar. आज अपन बात कर रहे हैं GURUNEETi six by seven N containing compound, जिसको एनसीईआरटी में एमाइंस, और सेकंड टॉपिक अपने पास से है बहुलक यानी कि पॉलीमर। स्टार्ट करते हैं कहानी। चलो क्या कहती है दोस्तों कि नीमन अभिक्रिया का मुख्य उत्पाद है the major product of the following reaction आपको दे रखी है। ये आपको थैलिक एसिड दे रखा है। थैलिक एसिड की अमोनिया के साथ में रिएक्शन करवानी है दोस्तों कि एसिड ने बेस को देखा, बेस ने एसिड को देखा, आंखों ही आंखों में कुछ बात हुई, एसिड बेस रिएक्शन हो गई। जब अपन थैली, थैलिक एसिड की रिएक्शन किसके साथ करवाते हैं, अमोनिया के साथ करवाएंगे तो एसिड बेस रिएक्शन होगी दोस्तों। पहले किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, अमोनियम थैलेट का फॉर्मेशन हो गया। अब इस अमोनियम थैलेट को जनरली अगर नॉर्मल हीट करते हैं दोस्तों तो वाटर रिलीज हो जाता है और किसका फॉर्मेशन हो जाएगा अपने पास, ये मिल जाएगा, यानी कि अमोनियम थैलेट से किसका फॉर्मेशन हो गया दोस्तों, थैलेमाइड का। इसको क्या बोला जाता है, थैलेमाइड। अब उसने क्या कहा है कि स्ट्रोंग हीट कर दो। स्ट्रोंग हीट करते हैं तो दोस्तों ये थैले से किसमें आ जाएगा, थैलीमाइड बन जाएगा और अमोनिया रिलीज हो जाएगी। और किसका फॉर्मेशन हो जाएगा दोस्तों, थैलेमाइड से थैलीमाइड बन जाएगा। N H C double bond O और ओ, कौन सा आंसर आ जाएगा दोस्तों, फोर्थ आंसर। ठीक है, चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो सेकंड नंबर सवाल क्या कहता है दोस्तों, बहुत ही प्यारा, NEET 2022 में ये सवाल देखा गया था। क्या कह रहा है दोस्तों, रिएक्शन करवाने की बात कर रहा है। ये अपने को बेंजोनाइट्राइल दे रखा है, यानी कि साइनाइड दे रखा है, कार्बन ट्रिपल बॉन्ड नाइट्रोजन, जिसको कहा गया कि लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड के साथ में रिएक्शन करवा दो। क्या हो जाएगा दोस्तों, कंप्लीट रिडक्शन हो जाएगा और किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, एमाइन का, यानी कि C H two N S two, यानी कि बेंजाइल एमाइन का फॉर्मेशन हो गया। अब इस बेंजाइल एमाइन की सेकेंड रिएक्शन करने की बात कर रहा है दोस्तों, नाइट्रस एसिड के साथ में रिएक्शन करवा दो। नाइट्रस एसिड के साथ में रिएक्शन करवाएंगे दोस्तों तो इसमें इलेक्ट्रोफाइल क्या होता है, NO पॉजिटिव होता है, ये इसके साथ में रिएक्शन करेगा, यानी कि आपने रिएक्शन करवाई है नाइट्रस एसिड के साथ में रिएक्शन करवाई है, N A N O two plus H C L के साथ में दोस्तों रिएक्शन करवाएंगे तो किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, अपने पास मिल जाएगा बेंजाइल एल्कोहल। अगर बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड बनता तो वो स्टेबल होता ड्यू टू कॉन्जुगेशन, बट यहाँ पे एलिफेटिक है बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड मिलता है जो अनस्टेबल होता है और वाटर के साथ में रिएक्शन करके किसका फॉर्मेशन कर देगा दोस्तों, अल्कोहल का फॉर्मेशन कर देगा। अपने पास आंसर क्या आ जाएगा, थर्ड आंसर आ जाएगा। बहुत ही प्यारा सवाल।
कि वन डिग्री अगर एलिफेटिक है दोस्तों, वन डिग्री एलिफेटिक एमाइन है तो वो किसके साथ में रिएक्शन करती है भला, नाइट्रस एसिड के साथ में रिएक्शन करके N2 release कर देती है और अल्कोहल का फॉर्मेशन कर देती है। यही अगर अपने पास एरोमेटिक है तो एरोमेटिक एमाइन जो है, एरोमेटिक एमाइन यानी कि NH2, one degree aromatic amine nitrous acid के साथ में रिएक्शन करके बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड का फॉर्मेशन कर देती है, जो स्टेबल है ड्यू कहां पे भला, at room temperature due to conjugation यानी कि रेजोनेंस के कारण वो स्टेबल होता है। अब अपने पास एलिफेटिक मिला है, एलिफेटिक मिला है तो ये अनस्टेबल होता है क्योंकि N2 good leaving group होती है, अधिक विद्युत ऋणी यानी कि मोर ये एटम अपने आप के ऊपर पॉजिटिव चार्ज बर्दाश्त नहीं कर सकता। ठीक है, तो अपने को आंसर मिल जाएगा इसका थर्ड। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो देखो थर्ड नंबर सवाल क्या दे रखा है दोस्तों, कोई नाइट्रोजन यानी कि एरोमेटिक कंपाउंड आपको दे रखा है, ए दे रखा है, इसकी रिएक्शन करवाने की बात कर रहा है कि H S N C N S C L के साथ में रिएक्शन करवा दो दोस्तों। S N S C L के साथ में रिएक्शन करवाओगे, उसके बाद में आप किसके साथ रिएक्शन करवाइए, एच एन ओ टू के साथ में रिएक्शन करवाइए, अनस्टेबल कंपाउंड मिलता है। ठीक है, फिर ये जो बी मिला है आपको वो फिनोल के साथ में रिएक्शन करके किसका फॉर्मेशन कर देगा, एक ब्यूटीफुल कलर कंपाउंड का फॉर्मेशन कर देगा। ब्यूटीफुल कलर कंपाउंड किसके कारण आया, ड्यू टू एक्सटेंडेड कॉन्जुगेशन के कारण आएगा, यानी कि एजोडाई का फॉर्मेशन हो रहा है दोस्तों। ठीक है, तो चलो कहानी स्टार्ट करते हैं। ये मॉलिक्यूलर फॉर्मूला यानी कि सी जो मिला है जिसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला आपको इतना दे रखा है, स्ट्रक्चर पूछी है अपने से ए से। देखिएगा दोस्तों S N S C L N C E R T की फर्स्ट मैकेनिज्म है, यानी कि एन किसमें, एमाइन के प्रिपरेशन मेथड के लिए, यानी कि आपने किसका नाइट्रोबेंजीन का रिडक्शन करवा दिया H two nickel platinum palladium की प्रेजेंस में, या फिर मेटल के साथ में कोई एस सी एल दे दिया। अब मेटल क्या दे दिया आपको, S N S C L दे सकता है, F E S C L दे सकता है। F E S C L दोस्तों Best मेथड माना जाता है एनिलीन के प्रिपरेशन मेथड के लिए। ठीक है, अब यहां पे अपने को S N S C L दे रखा है, Z N S C L भी दिया हो सकता है, तो ये किसमें चेंज कर देता है दोस्तों, इसकी अगर अपन बात करें अकॉर्डिंग टू ऑप्शन, यानी कि नाइट्रोबेंजीन आपको दे रखी है, इसकी अगर S N S C L के साथ में रिएक्शन अपन करवा दें, यानी कि S N plus S C L के साथ में रिएक्शन करवाओगे तो किसका फॉर्मेशन हो जाएगा दोस्तों, एनिलीन का फॉर्मेशन हो जाएगा। और एनिलीन के साथ में आगे रिएक्शन करवा रहा है कि नाइट्रस एसिड के साथ में रिएक्शन करवा दो, नाइट्रस एसिड के साथ में रिएक्शन करवाओगे तो बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड का फॉर्मेशन हो जाएगा। अब बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड दोस्तों स्टेबल होता है एट रूम टेम्परेचर, ठीक है, लेकिन हमेशा स्टेबल नहीं है, उसने कर दिया अनस्टेबल है, यानी कि रूम टेम्परेचर से ऊपर टेम्परेचर इंक्रीज कर दोगे तो वो क्या हो जाएगा, N two good leaving group है, यानी कि मोर ये एटम अपने आप के ऊपर पॉजिटिव चार्ज नहीं रखता, इसलिए N2 भाग जाएगी। तो अपने पास ये मिला है, फिलहाल अपन यही बात कर रहे हैं अकॉर्डिंग टू सवाल।
ये अनस्टेबल है। फिर आगे कह रहा है कि इसकी फिनोल के साथ में रिएक्शन करवा दो। दोस्तों अपने पास जो बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड मिला है इसकी रिएक्शन अपने किसके साथ करवा रहे हैं, फिनोल के साथ में करवा रहे हैं। और फिनोल के साथ में रिएक्शन करवाएंगे तो क्या मिल जाएगा, कपलिंग रिएक्शन हो जाएगी दोस्तों, और किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, यानी कि अपने को ये मिल जाएगा OH नाइट्रोजन डबल बॉन्ड, यानी कि पैरा हाइड्रोक्सी एजोबेंजीन का फॉर्मेशन हो गया। पैरा हाइड्रोक्सी एजोबेंजीन कौन से कलर का आ गया दोस्तों, ऑरेंज कलर का होता है। कौन से कलर का है, ऑरेंज। अमोनिया के साथ, यानी कि अगर इसकी एनिलीन के साथ में रिएक्शन करवाते, बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड की एनिलीन के साथ में रिएक्शन करवाते तो अपने को येलो कलर मिलता दोस्तों। कौन सा कलर मिलता, येलो कलर मिलता। अब ये क्या है दोस्तों, एजोडाई का फॉर्मेशन हो गया, ऑरेंज कलर, ब्यूटीफुल कलर आ गया, एक ऑरेंज कलर मिला है अपने को, ठीक है। ये C twelve H ten N two O यही है दोस्तों, देख लो भले कितने कार्बन है, सिक्स सिक्स है ना, ट्वेल्व कार्बन है, टेन हाइड्रोजन है, एन टू दो यानी कि दो नाइट्रोजन है, एक ऑक्सीजन है। यही हाल है दोस्तों। कौन सा आंसर आ जाएगा अपना, यही सवाल में अकॉर्डिंग यही आंसर आया। फिर किसी ने कहा कि साइनाइड क्यों नहीं आया, अब देखो दोस्त साइनाइड का रिडक्शन करवा देंगे, S N S C L partially reduction का काम करेगा, ये इमीन में कन्वर्ट कर देगा, इमीन नाइट्रस एसिड के साथ में रिएक्शन करने से मना कर देगी, फिर आगे रिएक्शन हो नहीं पाएगी, तो कहानी खत्म हो गई इसकी। इसकी अगर अपन बात करें दोस्तों तो एमाइड है, एमाइड में पहले से ही एक कार्बन ज्यादा है, ठीक है, और ये बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड का भी फॉर्मेशन नहीं कर सकता, ठीक है। इसकी इसके साथ में रिएक्शन करवाओगे तो अगला करेगा नहीं, मना कर देगा रिएक्शन करने से। एमाइन आपको पता है इसका ये क्या बिगाड़ लेगा बताओ, एसिड बेस रिएक्शन भले ही करवा दो, ठीक है। इसका मतलब वह की और कोई भी रिएक्शन को फॉलो नहीं कर रहा है, इसका मतलब नाइट्रोबेंजीन आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बढ़े तो फोर्थ नंबर सवाल की बात हो रही है दोस्तों, क्या कह रहा है, ये कॉलम मैचिंग का बहुत ही खूबसूरत सा सवाल है, मिला दो। ग्रेब्रिल सिंथेसिस की अगर अपन बात करें तो आपको पता है दोस्तों, ग्रेब्रिल सिंथेसिस की बात करें तो ये कहती हैं कि प्राइमरी एमाइन के प्रिपरेशन के लिए Best मेथड है, और वो भी एलिफेटिक, एरोमेटिक के लिए भी नहीं है दोस्तों। एरोमेटिक के लिए अगर प्रिपरेशन करोगे तो वहां पे एराइल हैलाइड का यूज करोगे, और एराइल हैलाइड आपको पता है दोस्तों ड्यू टू सिंगल बॉन्ड में डबल बॉन्ड के करेक्टर आ रहे हैं, वो रिएक्शन करने से मना कर देगी, ठीक है। इसलिए इसका एलिफेटिक प्राइमरी एमाइन का फॉर्मेशन करने के लिए यूज की जाती है। कोल्बे सिंथेसिस की अगर अपन बात करें दोस्तों, कोल्बे सिंथेसिस, कोल्बे इलेक्ट्रोलाइसिस दोनों अलग अलग चीजें हैं। कोल्बे सिंथेसिस की अगर अपन बात करें तो फिनोल की रिएक्शन करवाइए, पहले एसिड बेस रिएक्शन यानी कि NaOH के साथ में रिएक्शन करवाइए, फिर आप किसके साथ में रिएक्शन करवाओगे दोस्तों, यानी कि NaOH के साथ में रिएक्शन करवाइए, आपको फिनोक्साइड मिल गया। फिर इस फिनोक्साइड की रिएक्शन आपने किसके साथ करवाई दोस्तों, CO2 के साथ में रिएक्शन करवाई।
CO2 के साथ में रिएक्शन करवाओगे दोस्तों तो आपको ये मिल जाएगा। फिर आप इसको H पॉजिटिव दे देना, ठीक है, H पॉजिटिव पहले एसिड बेस रिएक्शन कर देगा तो ये मिल जाएगा, इस पे नेगेटिव आ जाएगा, फिर इसको H दे देना आप, क्या मिल जाता है दोस्तों, सैलिसिलिक एसिड का फॉर्मेशन हो ही जाता है। इसका मतलब ये क्या बना देगा दोस्तों, सैलिसिलिक एसिड बना देगा, ठीक है। तो कोल्बे सिंथेसिस से आप किसका फॉर्मेशन करोगे, सैलिसिलिक एसिड का। विलियमसन ईथर सिंथेसिस की अगर अपन बात करें दोस्तों तो एल्काइल हैलाइड की एल्कोक्साइड के साथ में रिएक्शन करवा दो, यानी कि एल्कोक्साइड आपको दे रखा है और इसकी रिएक्शन किसके साथ होती है, एल्काइल हैलाइड के साथ में होती है। कौन सी रिएक्शन है दोस्तों, एस एन टू रिएक्शन है। ये न्यूक्लियोफाइल इसके ऊपर अटैक करेगा, एक्स रिमूव हो जाएगा, किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, ईथर का फॉर्मेशन हो जाएगा। अब आपको ये ध्यान देने योग्य बात है दोस्तों कि एल्काइल हैलाइड कैसा होना चाहिए, छोटा होना चाहिए, न्यूक्लियोफाइल कैसा भी हो सकता है। अगर आपको ईथर का फॉर्मेशन करना है तो एल्काइल हैलाइड आपके पास छोटा होना चाहिए। अगर यहाँ क्राउडिंग ज्यादा होगी तो इसका मतलब एलिमिनेशन हो जाएगा, ई टू रिएक्शन हो जाएगी, फिर आप ईथर नहीं बना पाओगे, फिर आप एल्कीन मेजर प्रोडक्ट बना दोगे दोस्तों। तो विलियमसन ईथर सिंथेसिस बना सकते हो दोस्तों। इटार्ड रिएक्शन आपको याद आ रहा होगा, धुंधला धुंधला। इटार्ड रिएक्शन में आप टोलुइन की रिएक्शन करवाते हैं, किसके साथ भला, क्रोमाइल क्लोराइड के साथ में रिएक्शन करवाते हैं, यानी कि एटार्ड रिएक्शन में क्या होता है कि टोलुइन की रिएक्शन करवा दो दोस्तों, C R O three, C R O two C L two के साथ में रिएक्शन करवाते हैं दोस्तों, C R two C R O two C L two chromyl chloride के साथ में रिएक्शन करवाते हैं, साथ में किसकी प्रेजेंस में, सी एच टू की प्रेजेंस में क्रोमियम कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन हो जाता है, C H O C R O H और सी एल की टू की टू आ जाता है। फिर इसका हाइड्रोलाइसिस करवा देते हैं दोस्तों और किसका फॉर्मेशन हो जाता है, बेंजाल्डिहाइड का फॉर्मेशन हो जाता है। तो इटार्ड रिएक्शन में क्या है भला, बेंजाल्डिहाइड। तो मिला दो दोस्तों, ग्रेब्राइल सिंथेसिस ए के साथ में आपने थर्ड मिलाया है, ए के साथ में आपने थर्ड मिलाया है, ठीक है, और बी के साथ में आपने फोर्थ मिलाया है, बी के साथ में आपने फोर्थ मिलाया है, यहाँ पे फर्स्ट मिला दिया, इसका मतलब ये इनकरेक्ट हो गया। और फिर विलियमसन ईथर सिंथेसिस ईथर मिला दिया आपने सेकंड, और इटार्ड रिएक्शन में आपने फर्स्ट मिला दिया, इसका मतलब आपका कौन सा आंसर हो गया दोस्तों, सेकंड आंसर, ठीक है। चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो फाइव नंबर सवाल, बेहद ही प्यारा सा सवाल है दोस्तों। अब क्या कह रहा है वो, एनिलीन की रिएक्शन करवा दो किसके साथ में, ये आपको दे रखा है एसिटिक एनहाइड्राइड, ठीक है, पिरिडीन की प्रेजेंस में। अब इसकी इसके साथ में रिएक्शन करवाते हैं तो दोस्तों NH2 का प्रोटेक्शन करवाने के लिए यूज की जाती है, यानी कि आपके एनसीईआरटी में लाइन लिखी हुई है, वो क्या कहती है कि एनिलीन यानी कि NH2 ग्रुप का अगर आपको प्रोटेक्शन करवाना है, एसाइलेशन करवाना है, तो आप किसका सहारा ले सकते हो, आप एसिटिल क्लोराइड का सहारा ले सकते हो।
एस्टर का सहारा ले सकते हो, एनहाइड्राइड का सहारा ले सकते हो, एसाइलेशन करवाना है, C S three C O group चिपकाना है उसके। तो अपन यहाँ पे बात कर रहे हैं दोस्तों, अपने को एनिलीन दे रखी है, एनिलीन की रिएक्शन आप किसके साथ करवा दो, एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ में करवा दो। पिरिडीन की प्रेजेंस में रिएक्शन आपने करवाई, ये अपना लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन इस पे लुटाएगा, एसिटेट ग्रुप बाहर हो जाएगा। क्या मिल जाएगा दोस्तों, C S three C O, यहाँ पे एन एच, इसने अपना लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन लुटाया है, तो मोरियन एटम के ऊपर क्या आ जाएगा, पॉजिटिव चार्ज। मोरियन एटम अपने आप के ऊपर पॉजिटिव चार्ज नहीं रख सकता, तो पिरिडीन इस एच को ले जाएगा, तो क्या मिल जाएगा दोस्तों, ये हो गया एसाइलेशन, यानी कि N H C double bond O C S three. इसका नेम क्या है, एसीटेनिलाइड। एसीटेनिलाइड का यूज मेडिसिन में करते हैं दोस्तों। यहाँ पे मैं अगर OH लगा दूं इसकी पैरा पोजीशन पे तो पीसीएम बन जाएगा। पीसीएम का मतलब पैरासीटामोल टेबलेट है ना, ठीक है, जो एनाल्जेसिक है। फिर आगे बात करें तो ये कह रहा है कि इसकी रिएक्शन करवा दो लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड के साथ में। लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड वाटर के साथ में रिएक्शन करवाओगे तो ये इसका रिडक्शन कर देगा। एमाइड को किसमें कन्वर्ट कर देगा, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड की बात हो रही है, ये एमाइन में कन्वर्ट कर देगा दोस्तों। एन एच और क्या आ जाएगा, C H two C S three, तो एमाइन बन जाएगा दोस्तों। तो एमाइन किसमें है, इसमें एमाइन नहीं बना, इसमें भी एमाइन नहीं बना, इसमें बन गया दोस्तों, ये भी नहीं है, इसने उसके ऑर्थो पोजीशन पे एसाइलेशन करवा के फिर इसका रिडक्शन करवा दिया, तो चल झूठी, यानी कि कौन सा आंसर आ जाएगा, थर्ड आंसर। यस नो, जी हाँ। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो सिक्स नंबर सवाल क्या कह रहा है दोस्तों, ये कह रहा है कि आपको दो स्टेटमेंट दे रखे हैं, ठीक है, कौन सा सही है कौन सा इनकरेक्ट है, उसी की बात हो रही है। फर्स्ट अपने को क्या कह रहे हैं कि primary aliphatic amine react with nitrous acid, nitrous acid give unstable diazonium salt. जी हाँ, सही बात कह रहा है वो अगला कि आर एन एस टू आपको दे दिया, इसकी रिएक्शन आपने नाइट्रस एसिड के साथ में रिएक्शन करवाई, किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, इसका फॉर्मेशन हो जाएगा, यानी कि अनस्टेबल कंपाउंड का फॉर्मेशन हुआ, N two good leaving group है, भाग जाएगा और क्या मिल जाएगा, अल्कोहल का फॉर्मेशन हो जाएगा। तो अनस्टेबल की बात कर रहा है, जी हाँ, ये बात सत्य घटना पर आधारित है बिल्कुल। सेकंड देखिए क्या कर रहे हैं, प्राइमरी एरोमेटिक एमाइन आपको दे रखी है, react with nitrous acid give form diazonium salt which are stable even below 300 kelvin. 300 से भी ज्यादा टेम्परेचर, यानी कि रूम टेम्परेचर से ज्यादा, 25 डिग्री से सेल्सियस से ज्यादा टेम्परेचर हो गया, इसका मतलब वो स्टेबल नहीं हो सकता, क्योंकि N two good leaving group है, टेम्परेचर पाकर वो भाग जाएगी और रेजोनेंस भी फेल हो जाएगा। यहाँ पे पहले रूम टेम्परेचर तक उसने बांध के रखा था कि मैं तेरे साथ करूंगा कॉन्जुगेशन, इसलिए तू रुक जा थोड़ी देर, ठीक है, इसलिए अगर आपने टेम्परेचर इंक्रीज कर दिया तो वो भाग गई, ठीक है, कौन, एन टू। तो यहां पे अगर अपन बात करें तो दोस्तों ये सरासर झूठी है।
झूठी लाइन की बात हो रही है तो ये क्या है भला, सरासर झूठी लाइन है, इसका मतलब ये अनस्टेबल हो गया दोस्तों, ये इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो गया। यहाँ पे देखिएगा आपने क्या लिया दोस्तों, एरोमेटिक लिया, यानी कि एरोमेटिक एलिफेटिक एमाइन की बात हो रही थी पहले ऑप्शन में, दूसरे स्टेटमेंट में अपने एरोमेटिक एमाइन दे दी, इसकी नाइट्रस एसिड के साथ में रिएक्शन करवाई, किसका फॉर्मेशन हो गया, बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड का फॉर्मेशन हुआ, लेकिन ये रूम टेम्परेचर पे स्टेबल है ड्यू टू कॉन्जुगेशन। लेकिन जैसे ही आपने टेम्परेचर इंक्रीज किया, N two good leaving group है तो वो भाग जाएगी, ठीक है। इससे भी आपने याद आएगा स्टीम, स्टीम की रिएक्शन करवा दें इसके साथ में, यानी कि भाप के साथ में इसको हीट कर दें तो फिनोल का फॉर्मेशन हो जाता है, ठीक है। इसका मतलब ये भी अनस्टेबल हो गया, तो ये भी गलत, ये सही, तो first statement is right, second is incorrect. तो देख लो दोस्तों कौन सा आंसर आ जाएगा, सेकेंड आंसर मिल जाएगा, फर्स्ट सही है दूसरा गलत है। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें दोस्तों तो क्या दे दिया, कोई कंपाउंड आपको दे रखा है, कह रहा है कि हिंसबर्ग रीजेंट के साथ में रिएक्ट करता है और सॉलिड कंपाउंड का फॉर्मेशन कर लेता है जो बेस में सोल्यूबल होता है। अब याद करिए हिंसा करके बर्गर खा गए आप रेडी वाले से, हिंसा करके बर्गर खा गए, हिंसबर्ग रीजेंट याद करिए 1 degree 2 degree 3 degree amine को आइडेंटिफाई करने के लिए यूज किया जाता है। 1 degree 2 degree 3 degree amine, 1 degree amine हिंसा हिंसबर्ग रीजेंट की अगर अपन बात करें तो क्या होता है, C six H five S O two C L, benzene sulfonyl chloride, benzene sulfonyl chloride को बोला जाता है हिंसबर्ग रीजेंट। ये 1 डिग्री अमाइन के साथ में रिएक्ट करके किसका फॉर्मेशन कर देता है दोस्तों, वो बेस में सोल्यूबल होता है। किसका फॉर्मेशन करेगा, अगर अपने एलिफेटिक ले लो, एरोमेटिक ले लो, 1 डिग्री अमाइन के साथ में रिएक्शन करवाई तो किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, एक तो बेंजीन मिलेगी, S double bond O double bond O nitrogen N H, और यहाँ पे क्या आ जाएगा, आर आ जाएगा। तो इसका नेम क्या है, एल्काइल बेंजीन एन, नाइट्रोजन पे कोई आ सकता है ग्रुप तो अपन एन यूज कर देते हैं, एन एल्काइल बेंजीन सल्फोनेमाइड का फॉर्मेशन हो गया। अब इसके साथ मोरियन एटम के साथ में एच है तो इसका मतलब NaOH के साथ में रिएक्शन करके बेस में सोल्यूबल होता है, तब अपन बोलते हैं कि ये बेस में सोल्यूबल है। जो रिएक्शन कर लेता है उसको अपन बोलते हैं कि ये इसके साथ सोल्यूबल है, तो इस पे आ जाएगा नेगेटिव चार्ज, Na पे आया पॉजिटिव, आर इसके पास है ही, ठीक है, तो इसका फॉर्मेशन हो जाता है दोस्तों, यानी कि सोल्यूबल हो गया। तो बेस के साथ में रिएक्शन कौन करेगा, 1 डिग्री एमाइन बेस में हिंसबर्ग रीजेंट के साथ में रिएक्ट करके वो बेस में सोल्यूबल होगा, ठीक है। तो यहाँ पे 2 डिग्री अमाइन दे दिया तो ये तो H release हो जाएगा, यानी कि जैसे ही आप इसकी रिएक्शन करवाओगे तो 2 डिग्री अमाइन है, 2 डिग्री अमाइन के पास में H नहीं होगा, नहीं होगा तो वो बेस में सोल्यूबल नहीं हो सकता, तो इसका ये आंसर नहीं आ सकता। दूसरा अगर अपन बात करें तो ये हिंसबर्ग रीजेंट के साथ में रिएक्ट करेगा और मामला सेट हो जाएगा, इसका मतलब सेकंड आंसर मिल जाएगा अपने को। थर्ड की ओर बढ़ते हैं, ये 3 डिग्री अमाइन हिंसबर्ग रीजेंट के साथ में रिएक्शन करने से मना कर देता है, क्योंकि अब ये बड़ा हो गया तो हिंसा करनी छोड़ दी अब इसने, ठीक है, तो हिंसबर्ग रीजेंट के साथ में ये रिएक्शन ही नहीं करेगा due to more steric crowding.
अब ये NO2 के साथ में रिएक्शन करवाओगे, हिंसबर्ग रीजेंट के साथ में ये रिएक्शन नहीं कर सकता, लेकिन ये बेस के साथ में एसिड बेस रिएक्शन जरूर शो कर देगा क्योंकि इसके पास अल्फा एच है, तो एसिडिक एच है, तो एसिड बेस रिएक्शन बेस के साथ कर देगा, लेकिन हिंसबर्ग रीजेंट के साथ में रिएक्शन नहीं कर पाएगा, नहीं कर पाएगा तो ये अपना आंसर नहीं हो सकता दोस्तों। तो कौन सा आंसर आ जाएगा, सेकंड। नेक्स्ट देखिएगा दोस्तों क्या कह रहे हैं कि कौन सी जो अपने को दे रखी है एमाइन, वो कार्बिल एमाइन टेस्ट देती हैं। अब आपको याद आ रहा होगा धुंधला धुंधला की एलिफेटिक हो चाहे एरोमेटिक, ओनली वन डिग्री होनी चाहिए एमाइन, चाहे तो आपको पीएच दे रखी हो चाहे आपको आर दे रखी हो, लेकिन क्या होनी चाहिए, आर एन एस टू। इसकी रिएक्शन करवा दो दोस्तों, कार्बिल एमाइन टेस्ट आपको याद आ रहा होगा, क्लोरोफॉर्म के साथ में रिएक्शन करवाते हैं, किसकी भला, बेस की, KOH NaOH use कर सकते हो, KOH के साथ में रिएक्शन करवाते हैं तो क्या मिल जाता है दोस्तों, एक तो एलिफेटिक ले लो चाहे एरोमेटिक कोई सी भी ले लो, आइसोसाइनाइड का फॉर्मेशन हो जाएगा और साथ में आपको क्या मिल जाता है, KCl मिलेगा, साथ में वाटर वाटर हो जाएगा। तो ये आइसोसाइनाइड का फॉर्मेशन कौन करेगा दोस्तों, वो यहां से अपने को पता है क्या मिलती है, DCC मिलती है, डाइक्लोरोकार्बिन मिलती है, ठीक है। तो वन डिग्री एलिफेटिक हो चाहे एरोमेटिक हो, वही रिएक्शन करके, यानी कि क्लोरोफॉर्म और बेस के साथ में रिएक्शन करके आइसोसाइनाइड कार्बिल एमाइन टेस्ट शो करती हैं। तो ये करेगी थ्री डिग्री, नहीं कर सकती दोस्तों, टू डिग्री करेगी, नहीं कर सकती, वन डिग्री करेगी, जी हाँ करेगी, टू डिग्री करेगी, नहीं कर सकती। तो कौन आंसर आ जाएगा दोस्तों, अपना आंसर थर्ड आंसर आ जाएगा, यानी कि थर्ड एमाइन, यानी कि वन डिग्री एलिफेटिक हो चाहे एरोमेटिक हो, वही कार्बिल एमाइन टेस्ट शो करती है, ठीक है। चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो नाइन नंबर सवाल, बहुत ही खूबसूरत सवाल है दोस्तों। क्या कर रहे हैं, नाइट्रेशन करवा दो एनिलीन का, वो भी स्ट्रॉन्ग एसिडिक मीडियम में, तो क्या मिलता है आपको, मेटा नाइट्रो एनिलीन भी बनता है। क्यों बनता है दोस्तों, ठीक है, मेटा नाइट्रो एनिलीन because क्यों बनता है, क्योंकि आपको याद आ रहा होगा कि अगर अपन जनरली क्या करवाते हैं दोस्तों, एनिलीन आपको दे रखा है और इसका नाइट्रेशन आपने करना चाहा, नाइट्रेशन दोस्तों किसकी प्रेजेंस में किया जाता है, concentrate H2SO4 plus concentrate HNO3 के साथ में रिएक्शन करवाई जाती है। ये आपको एसिड की तरह बिहेव करता है, एसिडिक नेचर का होता है, और ये बेस की तरह बिहेव करता है, यानी कि बेसिक नेचर, ठीक है। अब आपने जो प्रोडक्ट बनाया था वो कौन सा बनाया था, आपको पता है NH2 plus M effect show कर रहा है, तो ये ऑर्थो और पैरा डायरेक्टिंग है। ऑर्थो और पैरा डायरेक्टिंग के साथ साथ अपने को क्या मिल जाता है दोस्तों कि NH2 और यहाँ पे NO2, ऑर्थो मेटा और पेरा तीनों प्रोडक्ट मिल जाते हैं दोस्तों। इसमें रीजन क्या रहा कि क्या अनएक्सपेक्टेड प्रोडक्ट मिला है, जिसकी आपको चाहत नहीं थी वही आपको प्रोडक्ट मिल गया। ऐसा क्यों हुआ दोस्तों, उसी की बात हो रही है। ये ओनली ऑन टू परसेंट मिलता है, ये आपको 47% मिलेगा और ये 51% मिलेगा, यानी कि 51 मिला। तो मेजर प्रोडक्ट तो यही है, लेकिन आपने इन दोनों का अप्रोक्सीमेट मिक्सचर सा मिल गया है, तो ये अनएक्सपेक्टेड प्रोडक्ट मिला। क्यों मिला दोस्तों, इसकी बात हो रही है कि जो एनिलीन है वो आपने स्ट्रॉन्ग एसिडिक मीडियम दे दिया। स्ट्रॉन्ग एसिडिक मीडियम की बात करें तो H2SO4 दे रखा है, तो ये क्या देगा दोस्तों, H पॉजिटिव देगा। H पॉजिटिव, एसिड ने बेस को देखा, बेस ने एसिड को देखा, मन ललचाया, रहा ना गया, और किसका फॉर्मेशन हो जाता है दोस्तों, एनिलीनियम आयन का फॉर्मेशन हो जाता है। अब ये एनिलीनियम आयन आपको याद आ रहा होगा, NH3 पॉजिटिव मिल गया, ये स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रॉन विड्रोविंग ग्रुप यानी कि माइनस आई इफेक्ट हो गया। माइनस आई वाला आपको पता है ऑर्थो और पैरा डायरेक्टिंग हो नहीं सकता। अब जो NO2 पॉजिटिव आएगा यानी कि जो भूखा आएगा, इलेक्ट्रोफाइल जो आएगा, वो इलेक्ट्रोफाइल ऑर्थो और पैरा पे तो भूल के भी नहीं जाएगा। वो कहां पे जाएगा दोस्तों, वहां जाएगा। इलेक्ट्रोफाइल भूखा कहां जाता है दोस्तों, वहां जाता है जहां पे खाने के लिए कुछ अलग अलग वेराइटीज मिलती हैं या खाने के लिए कुछ मिल जाता है, वहीं जाएगा। ऑर्थो और पैरा पे कुछ नहीं मिलेगा, इसलिए मेटा डायरेक्टिंग हो गया दोस्तों। एनिलीनियम बनने के कारण ऐसा हुआ है दोस्तों। तो आप ऑप्शन पढ़ लीजिए। ये क्या कह रहा है दोस्तों, absence of substituent nitro group always is meta nitro nitro position. ये कह रहा है कि प्रतिस्थापित की उपस्थिति में नाइट्रो समूह हमेशा मेटा मेटा उपस्थिति पर जाता है। सरासर झूठ बोल रहा है यार। NH2 डिसाइड करेगा नहीं कहां पे चिपकना है, NH2 डिसाइड कर रहा है। नाइट्रेशन करवा रहे हो, किसका करवा रहे हो, एनिलीन का, तो यहां नाइट्रो समूह की बात कैसे आ गई, ठीक है, मेटा की हो ही नहीं सकती, यानी कि ऑर्थो और पेरा। अब रीजन क्या है मेनली, वो कह रहा है कि एसिडिक मीडियम में अगर आप रिएक्शन करवा रहे हो तो एनिलीन किसका फॉर्मेशन कर देगा, एनिलीनियम आयन का फॉर्मेशन कर देता है, जिसके कारण वो मेटा डायरेक्टिंग हो जाता है। इसलिए ना चाहते हुए भी ये मिल गया दोस्तों। अब किसी ने कहा कि मुझे पेरा मेजर प्रोडक्ट चाहिए, तो पेरा मेजर प्रोडक्ट चाहिए तो पहले NH2 जो कुछ नहीं कर रहा है, ये इसका लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन कुछ नहीं कर रहा है, पहले उसको काम लगा दो, यानी कि पहले इस ग्रुप का प्रोटेक्शन करवा दो, एसाइलेशन करवा दो, जो अपने पिछले सवाल में करवाया था दोस्तों। अगर आप इसका एसाइलेशन करवा दोगे तो नाइट्रोजन का लोन पेयर बिजी हो जाएगा, दो दो के साथ में रेजोनेंस करेगा तो बिजी हो गया। एसिटेनिलाइड बना दो, एसिटेनिलाइड बाद में उसका नाइट्रेशन करवा दो, ताकि प्लस एम प्लस एम के साथ साथ माइनस आई भी हो गया, ठीक है। तो वो ऑर्थो और पेरा पे जाएगा, जिसमें से मेजर प्रोडक्ट कौन सा मिल जाएगा आपको, पेरा वाला, ठीक है। तो ये अपना कौन सा आंसर, इसी सवाल का आंसर ये हो गया। उसके बाद में ये कह रहा है कि electron electrophilic substitution reaction amino group is meta directing. चल झूठी, मेटा डायरेक्टिंग थोड़ी होता है, ऑर्थो और पैरा डायरेक्टिंग होता है। फिर वो क्या कह रहे हैं कि नाइट्रो ग्रुप हमेशा केवल मेटा स्थिति पर ही जाता है। मेटा स्थिति पर क्यों जाता है, वो तो शकल देखकर जाता है कि कहां पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा मिलेगी। तो प्लस वाले यानी कि इलेक्ट्रॉन लीजिंग ग्रुप है वो बेंजीन रिंग पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को इंक्रीज करते हैं, इलेक्ट्रॉन विड्रोविंग ग्रुप वाले क्या करते हैं, डिक्रीज। इसलिए मेटा वाले डायरेक्टिंग कैसे हो गए, डीएक्टिवेटिंग ग्रुप हो गए, यानी कि इलेक्ट्रॉन विड्रोविंग ग्रुप वाले हो गए, ठीक है। तो अपने को आंसर इस सवाल का मिल गया। सेकंड नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो अपने को कौन सा दे दिया दोस्तों, टेन नंबर सवाल।
क्या कह रहा है ये, कह रहा है कि नाइट्रो ग्रुप दे रखा है, नाइट्रस एसिड के साथ में रिएक्शन नहीं कर सकता। कौन नहीं कर सकता दोस्तों? जो रिएक्शन नहीं करना चाहता, देख लो, does not react with nitrous acid, HNO2 के साथ में रिएक्शन कौन नहीं करेगा, देख लो दोस्त, ये दे रखा है, ये तो करता है। अब आप सोच रहे होंगे कैसे करता है। विक्टर मेयर टेस्ट, नेम सुना होगा दोस्तों, विक्टर मेयर टेस्ट अपनी एनसीईआरटी में नहीं है लेकिन विक्टर मेयर टेस्ट है, ठीक है। विक्टर मेयर टेस्ट की अगर अपन बात करें तो आप अल्कोहल को आइडेंटिफाई करने के लिए यूज किया जाता है। वैसे तो मान लो अपने को वन डिग्री अल्कोहल दे दिया, इसकी रिएक्शन अपने को किसके साथ करवानी है दोस्तों, रेड फास्फोरस प्लस I to के साथ में रिएक्शन करवाते हैं। आई टू के साथ में रिएक्शन करवाएंगे दोस्तों तो किसका फॉर्मेशन हो जाता है, आर सी एच टू और यहां आई आ जाता है। अब इसकी रिएक्शन किसके साथ में आपने करवाई, ए जी एन ओ टू के साथ में रिएक्शन करवाई, ठीक है। ए जी एन ओ टू कैसा होता है दोस्तों, कोवेलेंट होता है। कोवेलेंट होता है इसका मतलब कौन अटैक करेगा दोस्तों, lone pair of electron attack करता है, ठीक है। किसका फॉर्मेशन हो जाएगा दोस्तों, ये मिल जाएगा आर सी एच टू और एन ओ टू का फॉर्मेशन हो गया, ये मिला है आर एन एस टू। अब इसके पास में देखो अल्फा एच है, एसिडिक नाइट्रोजन है। अब ये किसके साथ में रिएक्शन करवानी है आपको, नाइट्रस एसिड के साथ में रिएक्शन करवानी है। इसके पास अल्फा एच और ये ऑक्सीजन, इसके साथ में रिएक्शन करवा दोगे तो किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, डबल बॉन्ड नाइट्रोजन और OH और NO2, ये मिल गया दोस्तों। अल्फा एच है तो नाइट्रस एसिड रिएक्शन कर लेगा, एक भी है तो ही कर लेगा, दो है तो दोनों के साथ में कर लेगा। इसका नेम क्या हो गया, नाइट्रोलिक एसिड का फॉर्मेशन हो गया। अब ये बेस में सोल्यूबल होगा, बेस के साथ में रिएक्शन कर दोगे तो रेड कलर आएगा, रेड ब्लू और कलरलेस आता है। विक्टर मेयर टेस्ट में one degree, two degree, three degree alcohol को आइडेंटिफाई करने के लिए यूज किया जाता है दोस्तों। तो ये अकेला अल्कोहल का टेस्ट नहीं है दोस्तों, आयोडीन का भी टेस्ट है, ठीक है, ये नाइट्रो ग्रुप का भी टेस्ट है। नाइट्रस एसिड के साथ में रिएक्शन करवा के नाइट्रोलिक एसिड मिला जो NaOH के साथ में रिएक्शन करके उसमें सोल्यूबल होगा और कौन सा कलर आ जाएगा, रेड कलर आ जाएगा। इसका मतलब उसमें क्या है, one degree NO2 group present है, ठीक है। अब ये तो विक्टर मेयर टेस्ट बोला जाता है इसको। अब देखो अल्फा एच अगर टू डिग्री आएगा तो यहाँ पे सिंगल एच होगा, वो नाइट्रस एसिड के साथ में रिएक्शन कर लेगा दोस्तों, ये OH और ये एच रिमूव हो जाएगा। अब इसके पास देखिए क्या ये रिएक्शन कर सकता है, नहीं कर पाएगा थ्री डिग्री। क्यों नहीं कर पाएगा, क्योंकि इसके पास एसिडिक एच नहीं है, नहीं है तो दोस्तों ये आपका आंसर आ जाएगा। इसके पास देखो अल्फा एच है, इसके पास भी दोस्तों अल्फा एच है, तो ये भी एसिड बेस रिएक्शन कर लेगा, यानी कि नाइट्रस एसिड के साथ में रिएक्शन कर लेगा। तो कौन सा आंसर आ जाएगा, सेकंड आंसर, ठीक। चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो 11 नंबर सवाल आपको दे रखा है दोस्तों। ये सवाल की अगर अपन बात करें तो कौन सी रिएक्शन है ये, ये एसाइलेशन है, लेकिन यहां बेंजीन दे दी तो इसे क्या बोला जाता है, बेंजोइलेशन।
क्या कहा जाता है? बेंजोइलीकरण, बेंजोइलेशन कहा जाता है दोस्तों। ये अपना लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन इस पे लुटाएगा, Cl को रिमूव कर देगा। इस रिएक्शन को अपन क्या बोलते हैं? बेंजोइलेशन। बेंजोइलेशन यानी कि इस रिएक्शन का नाम है शोटन बोमान रिएक्शन, शोटन बोमान रिएक्शन, ठीक है। तो यहां देखो परकिन रिएक्शन, परकिन रिएक्शन है क्या दोस्तों? परकिन रिएक्शन नहीं है, अपनी एनसीईआरटी में कहीं भी परकिन रिएक्शन का नाम नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आप परकिन रिएक्शन करवाना चाहते हो तो किसके साथ में रिएक्शन करवाई जाती है? परकिन रिएक्शन आपकी होती है कि एलिफेटिक किस जगह पर यहां एरोमेटिक एल्डिहाइड यानी कि बेंजल्डिहाइड की रिएक्शन करवाते हैं, किसके साथ में? एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ में रिएक्शन करवाते हैं दोस्तों। एसिटिक एनहाइड्राइड और साथ में अपने क्या ले लेंगे, C S three C O यानी कि एसीटेट ग्रुप के साथ में रिएक्शन करवा दोगे दोस्तों। अल्फा हाइड्रोजन उसके साथ में रिएक्शन करता है, हीट कर देना, किसका फॉर्मेशन हो जाएगा? ये मिल जाएगा C O C H C double bond O, O और सी ओ सी एस थ्री, ये मिल गया दोस्तों। अब इसका हाइड्रोलाइसिस करवा, करवा देना आप। हाइड्रोलाइसिस करवाओगे तो सीने में है एसिड, सिनेमिक एसिड का फॉर्मेशन हो जाता है, तो उससे कहते हैं सिनेमिक एसिड का फॉर्मेशन होना ही क्या कहलाता है? परकिन रिएक्शन है, ठीक है। सीने में हो एसिड, सिनेमिक एसिड, ठीक है, तो परकिन रिएक्शन की कहानी अलग है, ये परकिन रिएक्शन नहीं है। एसाइलेशन नहीं हो रहा दोस्तों, बेंजोइलेशन हो रहा है, ठीक है। फिर क्या कह रहा है? शोटन बोमान रिएक्शन, यस जी हाँ, आंसर थर्ड आ जाएगा। फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन आपको याद आ रहा होगा, फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन में डायरेक्ट बेंजीन का आप रिएक्शन करवा सकते हो, वो फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन है। एनिलीन और फिनोल फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन शो नहीं करते। क्यों नहीं शो करते दोस्तों? क्योंकि वो लुईस एसिड और लुईस बेस रिएक्शन कर लेते हैं, सोल्ट का फॉर्मेशन कर देते हैं, यानी कि ये अपना lone pair of electron AlCl3 के वैकेंट ऑर्बिटल, उसके पास खाली रूम है, उसमें अपना लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन लौटा देता है, इसलिए रिएक्शन हो जाती है। तो फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन हो नहीं सकती। कौन सा आंसर आ जाएगा? थर्ड आंसर, ठीक है, शोटन बोमान रिएक्शन। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो दोस्तों क्या कह रहा है, 12 नंबर सवाल कह रहा है कि इलेक्ट्रोलाइटिक रिडक्शन करवाना है nitrobenzene in strongly acidic medium. ये अपनी एनसीईआरटी में फिलहाल है नहीं, ठीक है। यहां पे अगर अपन बात करें तो नाइट्रोबेंजीन की कुछ रिएक्शंस होती हैं। नाइट्रोबेंजीन आपको दे रखा है दोस्तों, नाइट्रोबेंजीन की दो चार रिएक्शन होती हैं, वो मैं आपको बता देता हूं। ये क्या दे रखा है दोस्तों, अगर आपको स्ट्रॉन्ग एसिडिक मीडियम दे रखा है, क्या दे रखा है, स्ट्रॉन्ग एसिडिक मीडियम दे रखा है, यानी कि strong acidic medium, strong acidic medium दे दिया, यानी कि इलेक्ट्रोलाइटिक करवा रहे हो आप स्ट्रॉन्ग एसिडिक मीडियम में, तो किसका फॉर्मेशन हो जाता है दोस्तों, ये मिल जाता है आपको NH और OH मिल जाता है। फिर आइसोमेरिजेशन करके किसका फॉर्मेशन हो जाता है आपको पास, ये मिल जाएगा OH और NH2, यानी कि पैरा एमाइनो, पैरा एमाइनो फिनोल का फॉर्मेशन हो जाता है। यानी कि इस रिएक्शन के अकॉर्डिंग तो अपना आंसर कौन सा आ जाएगा, सेकंड।
फिर अगर ये सवाल भी आया हुआ है आपके NEET में कि इलेक्ट्रोलाइटिक करवा रहे हो और कौन सा मीडियम दे दिया, वीक एसिडिक मीडियम रिएक्शन दे दिया। वीक एसिडिक मीडियम में रिएक्शन करवाओगे तो दोस्तों किसका फॉर्मेशन हो जाता है, एनिलीन का फॉर्मेशन हो जाता है, ठीक है। और ये रिएक्शन आपकी एनसीईआरटी में उछल कूद करते हुए दे रखी है कि H2 क्या दे दिया दोस्तों, PD निकल प्लेटिनम प्लेडियम के साथ में रिएक्शन करवा सकते हो, या SN SCl के साथ में रिएक्शन करवा सकते हो, Fe SCl के साथ में रिएक्शन करवा सकते हो, Zn SCl के साथ में रिएक्शन करवा सकते हो। किसका फॉर्मेशन हो जाएगा दोस्तों, एनिलीन का फॉर्मेशन हो जाता है। फिर अगर अपन बात करें दोस्तों तो आपको किसके साथ में रिएक्शन करवाने के लिए दे दिया कि Zn plus NH4Cl के साथ में रिएक्शन करवाने की बात हुई तो किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, हाइड्रोक्सिल एमाइन का फॉर्मेशन हो जाता है दोस्तों। फिर अगर इसमें कहा गया कि टोलेन रीजेंट डाल दो, टोलेन रीजेंट के साथ में रिएक्शन करवाओगे तो किसका फॉर्मेशन हो जाता है दोस्तों, नाइट्रोजन डबल बॉन्ड ओ और एजी यानी कि ब्लैक पीपीटी मिलती है दोस्तों। क्या मिलती है, ब्लैक पीपीटी, नाइट्रोसोबेंजीन का फॉर्मेशन हो जाता है। इसको कहते हैं मूली खाकर किया गया टेस्ट, मुलिकन टेस्ट। कौन सा टेस्ट है ये, मुलिकन टेस्ट है दोस्तों। ये भी आपके NEET में सवाल आ चुका है, ठीक है। कौन सा टेस्ट है ये, मुलिकन टेस्ट है। कौन सा है, मुलिकन टेस्ट। फिर एजोक्सीबेंजीन की बात कर रहा है वो, एजोक्सीबेंजीन भी दे रखा है आपको। अब एजोक्सीबेंजीन, एजोबेंजीन किस कंडीशन में मिलेंगे दोस्तों? अगर आपको एजोबेंजीन बनानी है, एजोबेंजीन के लिए आप क्या कर दो, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड के साथ में रिडक्शन करवा दो। लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड अगर एलिफेटिक नाइट्रो NO2 group दे रखा है, एलिफेटिक दे रखा है तो तो उसको एमाइन में कन्वर्ट कर देता है। अब यहां पे अपने को क्या दे रखा है, एरोमेटिक दे रखा है, तो एरोमेटिक नाइट्रो को ये एमाइन में चेंज नहीं करेगा, ये किस में चेंज कर देगा, एजोबेंजीन में कन्वर्ट कर देता है। ये भी आपके सवाल आ चुका है दोस्तों 2012 के आसपास, ठीक है। किसका फॉर्मेशन कर देगा, एजोबेंजीन। फिर एजोक्सीबेंजीन की अगर अपन बात करें तो दोस्तों इसकी रिएक्शन किसके साथ करवा दो, ग्लूकोज के साथ, ठीक है। ग्लूकोज और बेस के साथ में रिएक्शन करवा दो, यानी कि ग्लूकोज और NaOH के साथ में रिएक्शन करवा दो, या फिर इसकी रिएक्शन करवा दो N A three N A three A S O three और एन ए ओ एच या फिर N A H S O three के साथ में रिएक्शन करवा दो। इसकी जगह पर अपने किसका इस्तेमाल, N A H S O three का यूज कर सकते हैं, ठीक है। इसकी रिएक्शन करवाएंगे तो किसका फॉर्मेशन हो जाएगा, एजोक्सीबेंजीन का फॉर्मेशन हो जाएगा दोस्तों। एजोक्सीबेंजीन, एजोक्सीबेंजीन इसको बोला जाता है दोस्तों एजोक्सीबेंजीन। तो ये आपकी है एजोक्सीबेंजीन, एजोक्सीबेंजीन। अपने को क्या चाहिए थी दोस्तों, अपने को ये चाहिए था कि नाइट्रोबेंजीन का स्ट्रॉन्ग एसिडिक मीडियम में इलेक्ट्रोलाइसिस करवाना है, जो आपने करवा लिया। यही अगर रिएक्शन बेसिक मीडियम में करवाते दोस्तों तो क्या मिल जाता है, ये मिल जाता कि दो बेंजीन रिंग आपस में इकट्ठी हो जाती। यही अगर बेसिक मीडियम में रिएक्शन करवा देते तो किसका फॉर्मेशन हो जाता दोस्तों, ये मिल जाती दो बेंजीन, बेंजीडीन का फॉर्मेशन हो जाता। इसको क्या बोला जाता है, बेंजीडीन। इधर भी NH2 आ जाता, क्या आ जाता, NH2, इधर भी NH2 आ जाता। इसको क्या बोलते हैं, बेंजीडीन, बेंजीडीन। ठीक है, तो अपने से क्या पूछा गया था दोस्तों, स्ट्रॉन्ग एसिडिक मीडियम में इलेक्ट्रोलाइटिक करवाना था। ये दो चार रिएक्शन है दोस्तों, कभी अगर आपसे पूछा जाए तो मजे से कर सकते हो। ठीक है, चलो नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो क्या दे दिया आपको, 13 नंबर सवाल दे रखा है। क्या कह रहा है दोस्तों, स्टेबल बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड की बात कर रहा है दोस्तों। कौन सा हो सकता है स्टेबल, ड्यू टू रेजोनेंस एक ही बंदा हो सकता है, ये नहीं हो सकता दोस्तों, एलिफेटिक है, ये एरोमेटिक है दोस्तों। ये स्टेबल है, क्यों स्टेबल है, ड्यू टू कॉन्जुगेशन, रेजोनेंस हो रहा है दोस्तों, इसमें ट्रिपल बॉन्ड है, ये इलेक्ट्रॉन विड्रोविंग ग्रुप है, है ठीक है, N2 ये इधर आ जाएगा, सिंगल बॉन्ड में डबल बॉन्ड के करेक्टर आ जाएंगे दोस्तों, तो कॉन्जुगेशन हो गया। तो ये कुछ टाइम के लिए स्टेबल अपने आप को रख सकता है, ठीक है, एट रूम टेम्परेचर 25 डिग्री सेल्सियस पे रख सकता है, यानी कि 300 डिग्री टेम्परेचर केल्विन तक रख सकता है, 300 केल्विन तक रख सकता है ये अपने आप को, ठीक है, बचा सकता है इज्जत। फिर अगर अपन बात करें तो ये एलिफेटिक दे दिया दोस्तों, ये नहीं हो सकता, ये एलिफेटिक दे दिया दोस्तों क्योंकि बेंजीन दूर हो गई, ठीक है, तो दूर हो गई तो इसका मतलब ये नहीं बचा पाएगी, ठीक है, इसको तो कौन सा आंसर आ जाएगा, स्टेबल की बात हुई दोस्तों, एट रूम टेम्परेचर स्टेबल कौन है भला, बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड है। कितना प्यारा सवाल है दोस्तों, रिएक्शन आपको दे रखी है, रिएक्शन में क्या कर रहा है, सब कुछ करके दे रखा है, सिर्फ वो कह रहा है कि बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड को हटा दो और बेंजीन में कन्वर्ट करवा दो। अब एक बिल्कुल आसान सा सवाल कि अगर आपको बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड में चेंज करना है, किसको, बेंजीन में, बेंजीन में कन्वर्ट करने के लिए अपन किसके साथ रिएक्शन करवाते हैं दोस्तों, एक तो एनसीईआरटी में लिखा हुआ है कि आपने हाइपोफॉस्फोरस एसिड के साथ में रिएक्शन करवा दी, या फिर इसकी जगह पर आपने एथेनॉल ले लिया, एथेनॉल के साथ में रिएक्शन करवा दी, ठीक है, दारू की बोतल के साथ, या फिर आपको क्या दे दिया दोस्तों, फॉर्मिक एसिड के साथ में भी रिएक्शन करवाई जा सकती है। तो बेंजीन में कन्वर्ट करने के लिए आपके पास एक ही सौदा है और वो कौन सा है, S three P O two. Hypophosphorous acid दे रखा है, ये नहीं कर सकता दोस्तों, आपको पता है। इसके साथ में अगर आप हीट करोगे तो भाग जाएगा N2 और OH आ जाएगा, ये इसका कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। फिर C U two C L two आपको याद आ रही होगी, गाटरमान रिएक्शन और सैंडमियर रिएक्शन दो होती हैं साहब। गटर अकेला पाया जाता है, इसलिए कॉपर अगर आपको अकेला दे रखा है तो वो गटरमान रिएक्शन है, और अगर आपको कॉपर के साथ में Cl दे रखा है, Br दे रखा है, तो वो कौन सी रिएक्शन है, सैंडमियर रिएक्शन है। ठीक है, तो अपने को इसमें कन्वर्ट करनी थी, वो तो Cl लगाएगा यहाँ पे। ठीक है, तो कौन सा आंसर आ जाएगा, फर्स्ट। नेक्स्ट सवाल की अगर अपन बात करें तो 15 नंबर सवाल क्या कह रहा है दोस्तों, प्रोडक्ट की बात हो रही है, प्रोडक्ट कर दो। ये क्या हो जाएगा दोस्तों, ये अपना लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन आपको पता है कॉन्जुगेशन पार्टिसिपेट करेगा, प्लस एम इफेक्ट शो करता है, एसिडिक मीडियम आपको दे रखा है, ये वीक एसिडिक मीडियम का सहारा लेते हैं। अगर दोस्तों स्ट्रॉन्ग एसिडिक मीडियम ले लेंगे तो ये एनिलीनियम आयन का फॉर्मेशन कर देगा, ये कहते हैं आजा मेटापिप इलेक्ट्रॉन विड्रोविंग ग्रुप। ठीक है, कैसा हो गया, इलेक्ट्रॉन विड्रोविंग ग्रुप हो जाएगा। और ये आपको पता है N2 कैसा होता है भला, पुअर लिविंग, पुअर इलेक्ट्रोफाइल होता है बेचारा, क्यों, क्योंकि ये कॉन्जुगेशन पार्टिसिपेट कर रहा है तो पुअर इलेक्ट्रोफाइल है। तो ये कहां पे अटैक करेगा दोस्तों, ये इसके पेरा पोजीशन पे अटैक करेगा, इसलिए अपने कौन सा मीडियम लिया जाता है, वीक एसिडिक वीक एसिडिक मीडियम का सहारा लिया जाता है। तो किसका फॉर्मेशन कर देगा, ये येलो कलर ला देगा दोस्तों, फिनोल, पीछे रिएक्शन आई थी दोस्तों, फिनोल के साथ में रिएक्शन करोगे तो ऑरेंज कलर आता है। ठीक है, और एनिलीन के साथ में रिएक्शन करवाओगे तो येलो येलो हो जाएगा। तो यहां पे क्या मिल जाएगा, पेरा एमाइनो और नाइट्रोजन डबल बॉन्ड नाइट्रोजन, और क्या मिल जाएगा, para amino azobenzene, para amino azobenzene. कौन सा आंसर आ जाएगा, फोर्थ। चलो इसी कड़ी में आगे बात करें तो दोस्तों क्या दे रखा है, बिल्कुल प्यारा सा सवाल है, देखो सवाल कर कर दे रखा है, यही जो पीछे आपने सवाल किया था। एनिलीन दे रखी है, एनिलीन की नाइट्रस एसिड के साथ में रिएक्शन करवा दो, किसमें चेंज हो गया, बेंजीन डाइएजोनियम क्लोराइड में कन्वर्ट हो गया। फिर देखो N2Cl को हटा दिया है, हटा दिया है, इसका मतलब बेंजीन में कन्वर्ट कर दिया, और बेंजीन में कन्वर्ट करने के लिए दो ही लोग हैं, एक तो हाइपोफॉस्फोरस एसिड और एक एनसीईआरटी में लिखे हुए दोनों लोग, यानी कि एक एथेनॉल, एथेनॉल ये रहा दोस्तों, एथेनॉल, एथेनॉल। ठीक है, फॉर्मिक एसिड का भी इस्तेमाल किया जा सकता है। HI आपको पता है कुछ कर नहीं पाएगी। CuCN KCN के साथ में रिएक्शन करवाएंगे तो आपको पता है कौन सी रिएक्शन हो गई, सैंडमियर रिएक्शन, यानी कि साइनाइड आ जाएगा। वाटर के साथ में हीट कर दोगे तो फिनोल बन जाएगा। ठीक है, तो अपना आंसर कौन सा आ जाएगा, बेंजीन में कन्वर्ट करना है तो आप या तो आप S3PO2 का इस्तेमाल करो या फिर एथेनॉल का इस्तेमाल करो। पायरोल दे रखा है दोस्तों, वो कह रहा है कि इलेक्ट्रॉन डेंसिटी मैक्सिमम कहां पे है। अब कोई भूखा आएगा इसके पास तभी उसको मालूम चलेगा भी कहां पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा है। तो देखिएगा दोस्तों कहां पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा है, आप इलेक्ट्रोफाइल का एडिशन करवा कर देख सकते हैं। कोई इलेक्ट्रोफाइल आया पायरोल के पास में, कोई इलेक्ट्रोफाइल आया, क्या मिल जाएगा दोस्तों, देखो दो चांसेस हैं, या तो ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इधर जा सकती है, ये इधर जा सकती है। ठीक है, अपन दोनों ही करके देख लेते हैं। एक बार तो ये इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इधर गई और दूसरी बार इलेक्ट्रॉन डेंसिटी किधर गई दोस्तों, ये इधर गई।
एक बार तो इलेक्ट्रोफाइल ने आपको नाइट्रोजन है, एच है, इलेक्ट्रोफाइल को आपने यहाँ पे अटैच कर दिया, इस पे पॉजिटिव चार्ज आ गया। एक बार आपने इलेक्ट्रोफाइल को कहां पे कर दिया दोस्तों, यहां H और यहां पे इलेक्ट्रोफाइल और इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ। इन दोनों में से अब स्टेबल कौन है ज्यादा, वही डिसाइड करेगा कि इलेक्ट्रोफाइल कहां पे आया है, इसका मतलब वहीं पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा है। इन दोनों में डिसाइड करोगे तो ये लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन यहाँ पे, ये यहाँ पे, कॉन्जुगेशन बैक बॉन्डिंग है दोस्तों। इसमें इतना सा कॉन्जुगेशन है, इतना सा छोटा सा चिन्ना सा कॉन्जुगेशन है, और इसमें क्या है दोस्तों, लॉन्ग कॉन्जुगेशन हो गया। बैक बॉन्डिंग तो दोनों में ही है दोस्तों, लोन पेयर अगर पार्टिसिपेट कर रहा है कॉन्जुगेशन में, इसका मतलब बैक बॉन्डिंग है, ठीक है। और ये पाई भी कॉन्जुगेशन पार्टिसिपेट कर रहा है, इसका पाई बॉन्ड कॉन्जुगेशन पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है, इसका मतलब कौन ज्यादा स्टेबल हो गया, ये वाला ज्यादा स्टेबल हुआ, ये ज्यादा स्टेबल हुआ due to back bonding, due to extended conjugation, due to long conjugation, due to लंबा कॉन्जुगेशन। यस नो, जी हाँ। तो अब इन दोनों में से कौन ज्यादा स्टेबल हुआ दोस्तों, ये वाला ज्यादा स्टेबल हुआ, ये मोर स्टेबल है, तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कहां पे ज्यादा हो रही है, यहाँ पे, यहाँ कम हो रही है, तभी तो इलेक्ट्रोफाइल यहाँ जुड़ा, वो ज्यादा स्टेबल हुआ। फिर यहाँ है तो यहाँ पे और यहाँ, ये और ये दोनों पोजीशन तो एक ही बात है। अब देख लो दोस्तों, यानी कि कहां पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा हुई, दो और पांच नंबर पे, दो और पांच आपका आंसर आ जाएगा, सिंपल सी बात, ठीक है। नेक्स्ट इसी बात करें तो देखो पॉलीमर के सवाल आ गए, एन कंटेनिंग कंपाउंड की कहानी खत्म। उसके बाद में देखो क्या दे रखा है सवाल 18 नंबर क्या कह रहा है दोस्तों, नाइलॉन। नाइलॉन की बात कर रहे हैं कि नाइलॉन किसका एग्जांपल है। अब आपको पता है नाइलॉन में क्या होता है दोस्तों, एमाइड, सी ओ एन एच, ये होता है पेप्टाइड बॉन्ड, सीओ यानी कि carboxylic acid react with ammonia, यानी कि एन एच टू ग्रुप, तो किसका फॉर्मेशन हो जाएगा दोस्तों, ये मिलता है आपको। ये क्या है, एमाइड। एमाइड किससे मिलेगा, पॉलीएमाइड से, तो यही मिला दोस्तों पॉलीएमाइड, नाइलॉन मिलेगा, रेसा यानी कि फाइबर। पॉलीथीन, पॉलीथीन आपको पता है दोस्तों नाइलॉन के हिस्से में नहीं आता, नाइलॉन तो उसी को बोलेंगे जिसमें कौन सा बॉन्ड हो, पेप्टाइड बॉन्ड हो यानी कि एमाइड बॉन्ड हो, एमाइड मिलता हो। पॉलीएस्टर, पॉलीएस्टर हो नहीं सकता दोस्तों क्योंकि ये नाइलॉन का हिस्सा नहीं है। पॉलीसेकेराइड, पॉलीसेकेराइड की अगर अपन बात करें दोस्तों तो सेकेराइड और नाइलॉन की दोनों की रात दिन की कहानी अलग अलग हो गई, क्योंकि एक सूरज की रोशनी है तो दूसरी चांद की चांदनी है, दोनों का कोई मेल नहीं है। कौन सा आंसर आ जाएगा, फर्स्ट। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो नियोप्रीन, पॉलीमर मोनोमर की बात कर रहे हैं, नियोप्रीन। नियोप्रीन अब आपको याद आ रहा होगा धुंधला धुंधला, नियोप्रीन एक तो होता है नेचुरल रबर, एक होता है सिंथेटिक रबर। तो नियोप्रीन क्या है दोस्तों, सिंथेटिक रबर है, क्लोरोप्रीन का पॉलीमर होता है वो। क्लोरोप्रीन आपकी कौन सी होती है दोस्तों, ये होती है। इसका आप पॉलीमराइजेशन करवा दो तो क्या मिल जाएगा, C H two C L, C double bond C H C H two, इसको आप क्या बोलते हैं दोस्तों, नियोप्रीन बोला जाता है। क्या बोला जाता है, नियोप्रीन। और इसका नेम क्या है, क्लोरोप्रीन।
क्लोरोप्रीन है। ये हो नहीं सकता दोस्तों, ये हो नहीं सकता, ब्यूटा वन थ्री डाइइन है। और इसकी अगर अपन बात करें तो ये आइसोप्रीन नेचुरल रबर होता है दोस्तों। क्या है ये? आइसोप्रीन नेचुरल रबर होता है दोस्तों, ठीक है। सिस फॉर्म होती है वन फोर, है ना। चलो कौन सा आंसर आ जाएगा अपना? फर्स्ट आंसर आ जाएगा, यानी कि नियोप्रीन का मोनोमर पूछा था अगले ने, कौन होता है? क्लोरोप्रीन होता है। आगे बढ़िए, क्या किसकी बात कर रहा है दोस्तों? ये बात कर रहा है थर्मोसेटिंग पॉलीमर की बात कर रहा है। अब आपको याद आ रहा होगा थर्मोसेटिंग पॉलीमर, थर्मोसेटिंग में क्या होता है? Bakelite, novolac, urea, formaldehyde resin, जिसमें क्रॉस लिंकेज निकले रहते हैं, वो वाला बंदा आता है। अब इसकी बात करें तो ये क्या है दोस्तों? ये है इलास्टोमर। क्या है? इलास्टोमर। क्या है दोस्तों? अभी पीछे वाले सवाल में किया, क्या नेम है इसका? क्लोरोप्रीन का पॉलीमर क्या हो गया? नियोप्रीन। और नियोप्रीन क्या है दोस्तों? इलास्टोमर, जिसमें वीक वंडरवाल फोर्स प्रेजेंट होते हैं। ये इलास्टोमर का एग्जांपल है। ये सीएल की बात करें तो ये पीवीसी है दोस्तों, पीवीसी। पीवीसी की अगर अपन बात करें तो ये थर्मोप्लास्टिक का एग्जांपल है दोस्तों। किसका है भला? थर्मोप्लास्टिक, ठीक है। फिर इसकी बात करें तो ये फाइबर का एग्जांपल है दोस्तों। किसका है? फाइबर, क्योंकि पॉलीएमाइड नाइलॉन सिक्स सिक्स हो गया ये, ये पीवीसी है, पीवीसी। और इसकी बात करें तो नाइलॉन सिक्स सिक्स है दोस्तों। फिर इसकी बात करें तो दोस्तों ये क्या है? नोवोलैक। क्या है? नोवोलैक है। और नोवोलैक किसमें आता है दोस्तों? थर्मोसेटिंग में आता है। किसमें आता है? इसको अगर फॉर्मेल्डिहाइड के साथ में हीट कर दें तो किसका फॉर्मेशन हो जाता है? बेकेलाइट का फॉर्मेशन हो जाता है, जिसमें क्रॉस लिंकेज मिल जाते हैं, ठीक है। तो ये अपना आंसर कौन सा हो जाएगा? फोर्थ। आगे बढ़िए, कौन सा सवाल दे रखा है? 21 नंबर सवाल की अगर अपन बात करें तो देखो, which of the following organic compound polymerisation, police polyester की बात हो रही है, पॉलीएस्टर की बात हो रही है दोस्तों, पॉलीएस्टर, ठीक है। क्या है ये? पॉलीएस्टर है, ठीक है, ई गायब हो गया। डेक्रोन, डेक्रोन टेरिलीन एक ही बात होती है दोस्तों, डेक्रोन हो या फिर टेरिलीन एक ही बात होती है, ठीक है। डेक्रोन टेरिलीन की अगर अपन बात करें तो इसमें क्या आता है दोस्तों? थैलिक एसिड, नाम सुना हुआ है। अगर थैलिक एसिड तो इसको बोलते हैं कि यहां पे OH लगा दिया, COOH लगा दिया और यहां पे भी COOH लगा दिया, इसको तो बोलते हैं थैलिक एसिड। और इसको बोलते हैं आइसोथैलिक एसिड। एम्स में सवाल आया हुआ है कोई जमाने में, आइसोथैलिक एसिड, ये है आइसोथैलिक एसिड। और ये है दोस्तों टरथैलिक एसिड, टरथैलिक एसिड, अब टर्थेलिक एसिड की रिएक्शन करवा दो एथिलीन ग्लाइकोल के साथ, O H O H किसके साथ में रिएक्शन करवाई जाती है दोस्तों? पॉलीमेरिजेशन करवा दो, पॉलीमेरिजेशन, पॉलीमेरिजेशन जिंक एसीटेट की प्रेजेंस में करवा दो, जिंक एसीटेट, ठीक है, जिंक एसीटेट। या फिर अगला कहता है कि antimony S B, S B two O three के साथ में 420 केल्विन टू 460 केल्विन पे हीट कर दो, पॉलीमेरिजेशन करवा दो, ठीक है। पॉलीमेरिजेशन एंटीमनी एस बी है, S B two O three, antimony oxide दे रखा है आपको, इसकी इसके साथ में रिएक्शन करवाओगे तो किसका फॉर्मेशन हो जाएगा दोस्तों? टेरिलीन, यानी कि डेक्रोन जिसको प्यार से बोलते हैं, मैं यहां लिख देता हूं किसका फॉर्मेशन हो जाएगा दोस्तों, पॉलीएस्टर का फॉर्मेशन हो जाएगा, C H two C H two, और यहां पे ऑक्सीजन, यहां पे क्या मिल जाएगा, सी ओ, और ये मिल जाएगा दोस्तों, यहां एन लगा दिया, इसको क्या बोला जाता है, टेरिलीन। टेरिलीन बोल दो, डेक्रोन बोल दो, एक ही बात है दोस्तों। ग्लिप्टिल, मार्टिन गुप्टिल नाम सुना होगा दोस्तों, खिलाड़ी मस्त वाला। तो यहां पे अगर अपन बात करें तो डेक्रोन वो तो अलग है, डेक्रोन टेरिलीन तो एक ही है, लेकिन अभी ग्लिप्टल, ग्लिप्टल की बात की तो वहां पे किसका इस्तेमाल किया जाता है, थैलिक एसिड का इस्तेमाल किया जाता है, एथिलीन ग्लाइकोल का क्या मिल जाता है, मार्टिन गुप्टिल मिल जाता है दोस्तों। तो यहां पे देख लो दोस्तों, अपने किसकी बात हुई है, डेक्रोन की। प्रोपाइलीन ये नहीं बनाया जा सकता है, बेंजोइक एसिड एथेनॉल नहीं बनाया जा सकता, terephthalic acid ethylene glycol yes इससे बनाया जा सकता है, यही आपका आंसर आ गया। बेंजोइक एसिड इससे नहीं बना सकते दोस्तों। तो अपने को पोली क्या चाहिए था, डेक्रोन चाहिए था, पॉलिएस्टर चाहिए था, कौन सा आंसर आ जाएगा, थर्ड। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं दोस्तों। 22 नंबर सवाल, ग्लाइसिन और एमिनो कैप्रोइक एसिड की बात करें तो बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर होता है दोस्तों, यस बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर। अब ग्लाइसिन क्या होता है दोस्तों, एमाइनो एसिड, नाम तो सुना ही है, ये है एनसीईआरटी में सबसे लास्ट में, लास्ट से लास्ट में यही पॉलीमर है, इससे जस्ट ऊपर पीएचबीवी है, पीएचबीवी है, और उसके बाद में ये है ग्लाइसिन और amino, amino caproic acid. Amino caproic acid की अगर अपन बात करें तो ये है C H two C O और इसमें मिलेंगे छह कार्बन, तो मैंने यहां पांच लगा दिया। ठीक है, तो ये तो है अमाइनो कैप्रोइक एसिड, और इसकी अगर अपन बात करें तो ये आपका क्या है, ग्लाइसिन। तो ये आपका है ग्लाइसिन, ये है आपका अमाइनो कैप्रोइक एसिड। अब इसका पॉलीमराइजेशन करवा दो दोस्तों। पॉलीमराइजेशन करवाओगे तो यहां से OH और यहां से H जाएगा, ये H किसी और के साथ, ये OH किसी और के साथ, किसका फॉर्मेशन हो जाता है? CH2CO और यहां पे मिलेगा NH, CH2CO और ये मिल गया आपको 5N लगा दिया। इसको कहा जाता है नाइलॉन टू नाइलॉन सिक्स, नाइलॉन टू नाइलॉन सिक्स, यानी कि ये वाला, ठीक है। इसकी बात करें नाइलॉन, ये नाइलॉन सिक्स सिक्स आपको पता ही है किसका फॉर्मेशन करता है। नाइलॉन सिक्स सिक्स में कौन सी मोनोमर यूनिट होती है दोस्तों? हेक्सामेथिलीन डाइएमाइन और एडिपिक एसिड, हेक्सामेथिलीन डाइएमाइन और एडिपिक एसिड होती है दोस्तों, ठीक है। नाइलॉन दो छह हो ही गया। पीएचबीवी बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर होता है दोस्तों, लेकिन अगले ने लिख कर दे दिया। इसमें क्या होता है? Poly poly hydro beta hydroxy, poly beta hydroxy butyrate को बीटा हाइड्रोक्सी वेलेरेट को बीटा हाइड्रोक्सी वेलेरेट पीएचबीवी कहा जाता है। ब्यूना एन आपको पता ही है, बी यू का मतलब ब्यूटा वन थ्री डाइइन, एन ए का मतलब सोडियम की प्रेजेंस में रिएक्शन होती है, और एन का मतलब क्या है? नानी के गई, यानी कि साइनाइड का इस्तेमाल किया जाता है, एक्रिलो नाइट्राइल, एन का मतलब नाइट्राइल, ठीक है। चलो तो आंसर कौन सा मिल गया? सेकंड। नेक्स्ट इसी की बात करें तो ट्वेंटी थर्ड नंबर सवाल कैप्रोलैक्टम। कैप्रोलैक्टम में नाइलॉन सिक्स आता है दोस्तों, याद करिए, धुंधला धुंधला याद आ रहा होगा। कैप्रोलैक्टम की अगर अपन बात करें दोस्तों तो यहाँ पे क्या दे दिया? एनएच, सात वाली होती है दोस्तों, यानी कि सेवन मेंबर रिंग होती है, वन टू थ्री फोर फाइव six ये है दोस्तों। इसका आपने पहले हाइड्रोलाइसिस करवा दिया, फिर इसका पॉलीमराइजेशन करवा दिया, ठीक है। क्या मिल जाता है? NH और C H two C O nylon six, ठीक है। यहाँ पांच, यहाँ N लगा दो, यानी कि पहले आपने इसका हाइड्रोलाइसिस करवाया, वही मिला जो आपने थोड़ी देर पहले बात किया था, यानी कि एमिनो कैप्रोइक एसिड का फॉर्मेशन होगा, फिर इसका पॉलीमराइजेशन करवा देना दोस्तों, क्या मिल जाएगा आपको? नाइलॉन सिक्स, इसको बोलते हैं कैप्रोलैक्टम, नाइलॉन सिक्स अपना आंसर आ जाएगा। टेफ्लॉन, टेफ्लॉन में क्या होता है दोस्तों? C F two monomer unit इसके C F two C F two होती है। टेरिलीन अभी अपने बात की थी, नाइलॉन सिक्स सिक्स की बात कर चुके हैं, हेक्सामेथिलीन डाइएमीन और एडिपिक एसिड मोनोमर यूनिट होती है इसमें। नेक्स्ट सवाल की बात करें तो नेचुरल रबर, नेचुरल रबर में क्या होता है दोस्तों? आइसोप्रीन का पॉलीमर होती है, यानी कि C H two double bond C, यहाँ पे C S three C H double bond, isoprene है दोस्तों ये।
इसका पॉलीमराइजेशन करवाते हैं तो सिस पोजीशन में आता है, सिस में आते हैं, सारे के सारे सिस होते हैं। ट्रांसफॉर्म मिल जाए तो गट्टा पर्चा बोला जाता है उसको। नेचुरल रबर अगर आपको बनाना है तो क्या मिलेगी आपके पास, ये मिलेगी, यानी कि आपके पास सी एच टू, यहाँ पे क्या आ जाएगा C H three double bond, ठीक है, यहाँ डबल बॉन्ड, यहाँ पे आपके पास क्या मिला एच, इधर क्या आ जाएगा सी एच टू, ये वाली एक यूनिट हो गई। C H two C H two same group same side में तो सिस बोलेंगे, सेम ग्रुप सेम साइड में सिस, और ये शाहरुख खान वाली कंडीशन आ जाए ट्रांस, और इसकी अगर ट्रांस बना दोगे तो उसको गट्टा पर्चा बोलेंगे दोस्त, ठीक है। तो इसकी दूसरी यूनिट अगर मैं यहां चिपका दूं तो यहां चिपका दो सी एच टू, क्या लगा दोगे कार्बन, ठीक है, चाहे नीचे बना दो ऊपर बना लो एक ही बात है। यहाँ पे मैंने क्या लगा दिया C H three double bond, यहाँ पे क्या लगा दिया आपने सी एच टू, यहाँ पे एच, यहाँ एक और यूनिट चिपका दो, तो ये सिस फॉर्म बनती है। कहने का मतलब है क्या बनती है, सिस फॉर्म बनती है। इसको वन फोर सिस पोजीशन बोला जाता है, poly cis one four poly isoprene बोला जाता है ना। सिस पोजीशन वन फोर क्यों बोला जाता है कि वन टू थ्री फोर, या यहां से कर लो वन टू थ्री फोर पे चिपकती है, वन टू थ्री फोर पे चिपकता है, वन और फोर्थ पे एक दूसरे से चिपकी रहती हैं ये दोनों यूनिट, ठीक है। तो इसमें क्या है, ट्रांसपोजिशन नानजी गट्टा पर्चा होती है वो, एक सिस एक ट्रांस नानजी, अनियमित सिस ये भी नहीं हो सकती, एसिमेट्रिक एंड रैंडमली सिस हो गया, कहीं भी कहीं भी ट्रांस हो गया, ना ना, सारी की सारी कौन सी पोजीशन होती है। अगर आपको नेचुरल रबर चाहिए तो सारी की सारी कौन सी होगी, सिस होगी। नेक्स्ट इसी कड़ी में आगे बात करें तो क्या बोल दिया, बायोमोलिकुलर पॉलीमर देख लो। जे बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर की अगर अपन बात करें तो देखो बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर में क्या आते हैं, अपने एनसीईआरटी में दो लोग दे रखे हैं, एक तो पीएचबीबी और एक nylon two nylon six. Nylon six caprolactam है, बायोडिग्रेडेबल नहीं है। ब्यूना एस, लो जी सनम आ गई है, एस का मतलब क्या है, स्टाइरीन है, क्या है स्टाइरीन, यानी कि बी यू का मतलब ब्यूटा वन थ्री डाइइन, एन ए का मतलब सोडियम की प्रेजेंस में, एस का मतलब स्टाइरीन, स्टाइरीन किसको बोला जाता है, benzene C H double bond C H two, ठीक है। फिर क्या है, नाइलॉन सिक्स सिक्स हो नहीं सकता क्योंकि ये फाइबर है। फिर इसकी बात करें तो ये भी फाइबर ही है वैसे तो, लेकिन ये बायोडिग्रेडेबल है और ये क्या है, सिंथेटिक है। Nylon two nylon six, nylon two nylon six अपना क्या है, बायोडिग्रेडेबल पॉलीमर है। नेक्स्ट अगर अपन बात करें तो कौन सा सवाल दे रखा है, नेचुरल पॉलीमर की बात हो रही है दोस्तों। अभी बात की नेचुरल पॉलीमर, नेचुरल रबर की बात की, नेचुरल पॉलीमर की वैसे बात करें दोस्तों तो क्या है, डीएनए आरएनए, ठीक है, ये आपका क्या है, प्रोटीन, ये नेचुरली तो है, ठीक है। इसकी बात करें तो poly buta one three diene natural rubber नहीं है। फिर क्या आ गई, ब्यूटा वन थ्री डाइन यानी कि ब्यूना एन आ गया, ये ब्यूटा वन थ्री डाइन एक्राइलोनाइट्राइल जिसको क्या बोलोगे, ब्यूना एन, ये भी नहीं है, ये आ जाएगा दोस्तों सिस वन फोर पोली आइसोप्रीन, ठीक है। फिर क्या है, ब्यूटा वन थ्री डाइन स्टाइरीन, इसको क्या बोलेंगे दोस्तों, ब्यूना एस।
ब्यूना एस, ये क्या है दोस्तों? सिंथेटिक रब, रबर है। और ये क्या है? नेचुरल रबर है। कौन सा है? नेचुरल। नेक्स्ट आगे सवाल की अपन बात करें दोस्तों तो क्या दे रखा है? ये दे रखा है कि एडिशनल पॉलीमर की बात हो रही है। पॉलीमराइजेशन एडिशनल कौन सा है? एडिशन का मतलब वो कि जिसमें कुछ निकले नहीं दोस्तों, आपस में बस वो जुड़ जाए। ये बाकी जिसमें कुछ न कुछ छोटा ग्रुप रिलीज हो जाता है, छोटा मॉलिक्यूल रिलीज कर देंगे, ठीक है, तो उसे कंडेंसेशन बोला जाता है। जैसे एल्डोल कंडेंसेशन में अपन पढ़ते हैं कि कुछ न कुछ निकलता है, निकलने वाला कंडेंसेशन है, कुछ नहीं निकलता, एक दूसरे के वैसे ही हो जाएं, तो इसका मतलब वो क्या है? एडिशन हो रहा है। कैसा हो रहा है? एडिशन। नाइलॉन सिक्स सिक्स की बात करें दोस्तों तो इसमें क्या होता है? नाइलॉन सिक्स सिक्स में कंडेंसेशन होता है। नोवोलैक में कंडेंसेशन होता है दोस्तों, नोवोलैक में कंडेंसेशन है। नोवोलैक क्या होता है दोस्तों कि आपने रिएक्शन करवा दी लीडरमान से रिएक्शन, यानी कि आपने फिनोल की रिएक्शन फॉर्मेल्डिहाइड के साथ में एसिडिक और बेसिक मीडियम में करवा दी, ऑर्थो और पेरा मिल गया। लेकिन ऑर्थो वाला जो मिला है सेलिसेल्डिहाइड, सेलिसेल्डिहाइड मिला है, वो क्या करेगा आगे पॉलीमराइजेशन करके किसका फॉर्मेशन कर देगा? लीनियर पॉलीमर नोवोलैक। फिर इस नोवोलैक में अपन फॉर्मेल्डिहाइड के साथ में हीट करवा दें तो क्रॉस लिंकेड मिल जाते हैं और उसे अपन क्या बोलते हैं? बेकेलाइट बोला जाता है। डेक्रोन कैसा है दोस्तों? डेक्रोन टेरिलीन एक ही बात है कि अपन रिएक्शन करवा दी किसकी? टर्थेलिक एसिड की एथिलीन ग्लाइकोल के साथ में, तो ये भी कंडेंसेशन, वो भी कंडेंसेशन, ये भी condensation. Teflon C F two double bond C F two, polymerization करवा दो C F two C F two, इसको क्या बोला जाता है दोस्तों? टेफ्लॉन बोला जाता है। तो टेफ्लॉन तो आपका ये होता है, इसका मतलब कुछ निकला नहीं है, एडिशन ही किया है इन्होंने, तो यही एडिशन का एग्जांपल। नेक्स्ट सवाल की बात करें दोस्तों तो क्या कर रहा है कि कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, सही नहीं है। इनकरेक्ट की अगर अपन बात करें तो देखो फाइबर की क्या बनाई जा सकती है दोस्तों? Fibre is high tensile strength, जी हाँ, तनन सामर्थ्य इसकी क्या होती है, ज्यादा होती है, हाई टेंस टेंसाइल होती है इसकी। फिर वो क्या कह रहा है दोस्तों, बार बार इसको गर्म करके ठंडा करके कठोर और सॉफ्ट किया जा सकता है, जी हाँ। क्या कह रहा है, थर्मोप्लास्टिक पॉलीमर जितने भी हैं वो सारे के सारे क्या हो जाते हैं दोस्तों, सॉफ्टनिंग होते हैं, हार्डनिंग होते हैं, इनको हीट करके, ठीक है, ठंडा करके जो चाहे आप सांचों में ढाला जा सकता है। ये कौन सा है दोस्तों, थर्मोप्लास्टिक है, थर्मोप्लास्टिक है। और थर्मोप्लास्टिक में पी पीवीसी आती है, पॉलीथीन आती है, पॉलीथीन कुछ भी बना सकते हो आप, ठीक है, बॉल भी बना सकते हो, प्लास्टिक वाली थैलियां इकट्ठी करो, जलाओ, ठीक है, आप चाहो उसमें कन्वर्ट कर सकते हो, कोई भी आप साइज दे सकते हो उसको, कुछ भी बना सकते हो यार, कहने का मतलब है, ठीक है। तो ये भी राइट है, ये भी राइट है। फिर ये क्या कर रहा है देखो, ताप दृढ़ बहुलकों को दोबारा उपयोग में लाया जा सकता है, ना ना, ये गलत बात है दोस्तों, इसको दोबारा यूज नहीं किया जा सकता। ये थर्मोसेटिंग है, थर्मोसेटिंग है, ये थर्मोसेटिंग यानी कि बेकेलाइट बेकेलाइट हो, नेवोलेक हो, फिनोल फॉर्मेल्डिहाइड रेजिन हो, इनको दोबारा यूज नहीं लिया जा सकता। यूरिया फॉर्मेल्डिहाइड रेजिन हो, मेले में गई थी अमाइन, बर्तन लेकर वापस आई, मेलामीन फॉर्मेल्डिहाइड रेजिन, इनको दोबारा यूज नहीं लिया जा सकता। ये क्या है, थर्मोसेटिंग के एग्जांपल है, इसमें क्रॉस लिंकेड बन जाते हैं, दोबारा यूज कंगिया वंगिया इनका दोबारा यूज नहीं किया जा सकता। फिर ये क्या कह रहा है, इलास्टोमर पॉलीमर की अगर अपन बात करें तो polymer chain hold together weak intramolecular, जी हाँ, सिंथेटिक फाइबर जितने भी हैं, सिंथेटिक रबर जितने भी हैं वो सारे के सारे क्या हैं दोस्तों, सिंथेटिक रबर जितने भी हैं वो सारे के सारे क्या हैं, इलास्टोमर है, उसमें वीक क्या पाया जाता है, वीक इंटरमोलिकुलर फोर्स पाए जाते हैं, ठीक है। फाइबर में सबसे ज्यादा स्ट्रोंग होते हैं। फाइबर के बाद में किसका नंबर आता है दोस्तों, फाइबर के बाद में थर्मोप्लास्टिक का नंबर आता है, जिसमें इलास्टोमर और फाइबर के बीच में होते हैं, और सबसे लास्ट में वीक फोर्स किसमें पाए जाते हैं, इलास्टोमर में। और थर्मोसेटिंग की कहानी अलग है, उसमें क्रॉस लिंकेड मिले होते हैं, ठीक है। फिर सवाल की अगर अपन बात करें तो देखो थर्मोप्लास्टिक की बात आई गई। थर्मोप्लास्टिक पॉलीमर की अगर अपन बात करें तो उसमें क्या है, पीवीसी है, ठीक है, और पॉलीथीन है। कौन सी है, पॉलीथीन है। Urea formaldehyde, melamine polymer, bakelite, ये किसमें है, थर्मोसेटिंग में है। किसमें है, थर्मोसेटिंग। किसमें मिलेंगे, थर्मोसेटिंग में मिलेंगे साहब, यानी कि क्रॉस लिंकेड मिलेंगे। मेलामीन, मेले में गई एमाइन, बर्तन लेकर वापस आई, यानी कि बर्तन हैंडल, बर्तनों के जो हैंडल बनाए जाते हैं वो सारे के सारे मेलामीन फॉर्मेल्डिहाइड रेजिन ही तो हैं वो सारे के सारे, यानी कि जो शादी विवाह में टेंट में जो बर्तन इस्तेमाल किए जाते हैं, कटोरियां जितनी भी हैं, है ना, देखी होगी आपने प्लास्टिक की प्लेटें और ये सब, वो किसकी हैं, मेलामीन फॉर्मेल्डिहाइड रेजिन ही तो है, वो मेलामीन है। इसीलिए बोला जाता है इसका यूज है कि मेले में गई अमाइन और बर्तन लेकर वापस आई, क्रोकरी इंडस्ट्री में यूज करते हैं इसको, ना। फिर इसका आंसर की बात करें, थर्मोप्लास्टिक का एग्जांपल कौन है दोस्तों, पॉलीथीन है। बाकी किसके हैं, थर्मोसेटिंग के हैं, ठीक है। चलो ये तो थी दोस्तों अपने एमाइन एंड पॉलीमर की, ठीक है। तो मस्त रहें, स्वस्थ रहें, खुद का ख्याल रखें। जय CLC.